नमस्कार दोस्तों, Learning Book पे आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। मध्यकालीन इतिहास पे हमारा सातवां सेट है, जिसमें महत्वपूर्ण प्रश्नों को कवर किया जा रहा है। तो चलिए देर न करते हुए अपने क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। उससे पहले मैं आपको बता दूँ, आप Learning Book के टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ सकते हैं और साथ ही साथ मुझे आप ट्विटर पे फॉलो भी कर सकते हैं। और आप इस चैनल पे पहली बार हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, Learning Book फैमिली को आगे बढ़ाइए, बड़ा बनाइए। चलिए क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। निम्न में से कौन सा कथन बलबन के संबंध में असत्य है? बलबन की बात हो रही है यहाँ पे। बलबन को ध्यान में रखते हुए इस क्वेश्चन का आंसर करने का प्रयास करिए। ऑप्शन है उसने 40 दल से संबंधित सामंतों का दमन किया, बिल्कुल सही। 40 दल जिसका निर्माण इल्तुतमिश ने किया था। और बी, कानून एवं व्यवस्था की बहाली के लिए उसने लौह एवं रक्त की नीति अपनाई, बिल्कुल सही। उसने केंद्रीय सैन्य विभाग दीवाने अर्ज की स्थापना की, बिल्कुल सही। तीनों ऑप्शन सही है, तो इसमें से गलत कोई नहीं है, तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा। जी बिल्कुल डी सही है, आप लोग देख लीजिए। बलबन बारह से बारह सौ सतासी तक शासन किया। उसका पूरा नाम गयासुद्दीन बलबन था। वह इल्तुतमिश का गुलाम एवं चालीस दल का सदस्य था। चालीस दल जिसका निर्माण इल्तुतमिश ने किया था, उसमें एक सदस्य के रूप में बलबन भी था। और बलबन ने तुर्काने चहलगानी का विनाश किया, ये तो हमने पढ़ ही लिया। बलबन बारह ईस्वी में गयासुद्दीन बलबन के नाम से दिल्ली की गद्दी पर बैठा या मंगोलों से दिल्ली की सुरक्षा करने में सफल रहा। बलबन ने सुल्तान की प्रतिष्ठा के लिए लौह और रक्त की नीति अपनाई। और बलबन ने राजा को धरती पर ईश्वर का प्रतिनिधित्व नियमते खुदाई माना। चलिए आगे चलते हैं दूसरे क्वेश्चन की तरफ। दिल्ली पर शासन करने वाले निम्न वंशों का सही क्रम क्या है? आपको ये वंश दिए हुए हैं, इसको सही क्रम में लगाना है। आप देख लीजिए, गुलाम वंश, खिलजी वंश, लोधी वंश, सैयद वंश, तुगलक वंश। इसका सही क्रम क्या होगा? ये क्वेश्चन NDA उन्नीस सौ छियानवे में पूछा गया है। इसका आंसर देख लेते हैं हम लोग, बी। इसका सही आंसर है बी। पहले आपका गुलाम वंश आ जाएगा। गुलाम वंश ने 1206 से 1290 तक शासन किया, जिसकी गुलाम वंश की स्थापना आपके कुतुबुद्दीन ऐबक ने की थी। उसके बाद आपका दूसरा खिलजी आ जाता है। खिलजी खिलजी वंश ने 1290 से 1320 ईस्वी तक शासन किया। तीसरा आपका आ जाता है तुगलक वंश। तुगलक वंश ने 1320 से 1412 तक शासन किया। सल्तनत काल में सबसे लंबा शासन कर, करने वाला तुगलक वंश था। और सैयद वंश 1414 से चौदह सौ इक्यावन तक। तो ये क्रम है, आप लोग देख लीजिएगा, कई बार पूछा जाता है क्वेश्चन को टफ बनाने के लिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
तुर्कों द्वारा राजपूतों को पराजित करने के निम्न में से कौन सा कारण है? चारों ऑप्शन आपके सामने हैं। उनके समाज का पृथकवादी एवं अनुदार होना, असमानता पर आधारित जाति व्यवस्था, विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी की अवनति, भारतीयों की शांति एवं अहिंसा की नीति। चलिए ऑप्शन देखते हैं। चारों ऑप्शन आपके सामने है और आंसर देखते हैं हम लोग। तो आंसर सी, एक दो तीन। एक, उनके समाज का पृथकवादी एवं अनुदारवादी होना। दूसरा, असमानता पर आधारित जाति व्यवस्था। और सी, विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी अवनति। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, चौथे क्वेश्चन की तरफ। गुलाम वंश के आरंभिक शासकों का निम्न में से कौन सा सही अनुक्रम है? गुलाम वंश के शासकों की बात हो रही है। तो कुतुबुद्दीन ऐबक ने स्थापना ही की थी, उसके बाद उसका बेटा आराम शाह गद्दी पर बैठा, उसके बाद इल्तुतमिश, उसके बाद उसकी बेटी रजिया सुल्तान। तो एक चार दो तीन होना चाहिए। ऑप्शन में देखते हैं एक चार दो तीन कहाँ है। बी, बी में एक चार दो तीन आपको मिल रहा है और आंसर भी देख लेते हैं बी। जी हाँ बिल्कुल सही है। तो इसका सही आंसर है एक चार दो तीन अर्थात बी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अलाई दरवाजा निम्न में से किसका मुख्य द्वार है? ऑप्शन ए जमा जमात खाना मस्जिद, ऑप्शन बी सीरी, option C Qutub Minar, option D इनमें से कोई नहीं। आंसर देखते हैं हम लोग सी कुतुब मीनार। कुतुब मीनार इसका निर्माण आपके कुतुबुद्दीन ऐबक ने कराया था और उसको पूरा इल्तुतमिश ने कराया और उसमें एक मंजिल का निर्माण फिरोज शाह तुगलक ने कराया। चलिए छठे क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है। आप लोग चारों ऑप्शन देख लीजिए, स्क्रीन में पूरा क्वेश्चन आ नहीं रहा है और फिर ये चारों आप देख लीजिए। और इसका सही आंसर है ए। ए का टू, बी का वन, सी का थ्री, डी का फोर। ए का टू, हिंदू द्वारा दिया जाने वाला भूमि कर दो खराज। चलिए आप लोग इसको मिला लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। इब्राहिम लोदी के बारे में निम्न में से क्या सत्य नहीं है? चारों ऑप्शन आपके सामने हैं। चलिए आंसर देखते हैं। सी, महान निर्माता एवं कला का पुजारी, ये सत्य नहीं है। चलिए फ्रेंड्स आठवें क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अमीर खुसरो के संबंध में निम्न से कौन से कथन सत्य हैं? अमीर खुसरो की बात हो रही है। चलिए आंसर देखते हैं। ए, तो एक दो तीन चार चारों कथन सही है अमीर खुसरो के विषय में। नौवें क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
निम्न में से किसका आक्रमण भारत पर किया गया द्वितीय तुर्क आक्रमण था? महमूद गजनवी, मोहम्मद गोरी, चंगेज खां, तैमूर लंग। आंसर देखते हैं बी, महमूद मोहम्मद गोरी द्वारा किया गया दूसरा द्वितीय तुर्क आक्रमण था। उससे पहले महमूद गजनवी कर चुका था आक्रमण। चलिए दसवें क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। मोहम्मद गोरी किस वंश का था? तो इसका सही आंसर है बी, संसवनी वंश का था। चलिए ग्यारहवें क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। मोहम्मद गोरी को किस अन्य नाम से भी जाना जाता था? आंसर देखते हैं फ्रेंड, डी, इनमें से सभी। मोहम्मद गोरी को इनमें से सभी नामों से जाना जाता था। चलिए बारहवें क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। मोहम्मद गोरी ने ग्यारह सौ पचहत्तर ईस्वी में भारत पर पहला आक्रमण किस राज्य के खिलाफ किया है? तो आंसर देखते हैं, इसका सही आंसर है ए, मुल्तान। मोहम्मद गोरी ने ग्यारह सौ पचहत्तर ईस्वी में भारत पर पहला आक्रमण मुल्तान राज्य के खिलाफ किया था। चलिए तेरहवें क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। भारत का वह पहला शासक कौन था जिसने मोहम्मद गोरी को पराजित किया? चारों ऑप्शन आपके सामने है, आप लोग आंसर करने का प्रयास करिए, उसके बाद आंसर आपके सामने होगा। ए, सोलंकी शासक भीम सेकंड ने। चलिए चौदहवें क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। मोहम्मद गोरी एवं पृथ्वीराज चौहान के बीच विवाद के मूल में था, युद्ध का मूल क्या था? इसका सही आंसर है ए, भटिंडा। चलिए पंद्रहवें क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। मोहम्मद गोरी का सर्वाधिक महत्वपूर्ण भारतीय आक्रमण था और इसका सही आंसर है सी, तराइन का द्वितीय युद्ध। तराइन का द्वितीय युद्ध में आपके पृथ्वीराज चौहान मोहम्मद गोरी के बीच हुआ था, इसमें मोहम्मद गोरी की विजय होती। तराइन के प्रथम युद्ध में मोहम्मद गोरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच हुआ था, इसमें आपके पृथ्वीराज चौहान की विजय हुई थी। ग्यारह सौ इक्यानवे में तराइन का प्रथम युद्ध हुआ था, ग्यारह सौ बानवे में तराइन का द्वितीय युद्ध हुआ था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, सोलहवें क्वेश्चन की तरफ। मोहम्मद गोरी एवं कन्नौज के राजा जयचंद के मध्य ग्यारह सौ चौरानवे ईस्वी में हुआ युद्ध किस नाम से जाना जाता है? जी हाँ, तराइन के क्रम में ही युद्ध हुआ था। ग्यारह सौ इक्यानवे तराइन का प्रथम युद्ध, ग्यारह सौ बानवे में तराइन का द्वितीय युद्ध, ग्यारह सौ चौरानवे में यह आपका जय चंदावर का युद्ध हुआ था, जिसका सोलहवें का ऑप्शन सी सही हो जाएगा, चंदावर का युद्ध, जो राजा जयचंद और मोहम्मद गोरी के बीच हुआ था, जिसमें गौरी की विजय हुई थी। चलिए सत्रहवें क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। मोहम्मद गोरी का अंतिम आक्रमण किसके विरुद्ध था?
तो जी हाँ, आपने अगर पढ़ा होगा तो ये क्वेश्चन आपके सामने कई बार रिपीट हुआ होगा, पंजाब के खोखरों के विरुद्ध था। सत्रहवें का डी बिल्कुल सही आंसर है। चलिए उन्नीस अट्ठारहवें क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तराइन का द्वितीय युद्ध ऐसा निर्णायक युद्ध समझना चाहिए जिसने भारत पर मुसलमानों की आधारभूत सफलता निश्चित कर दिया। बाद में होने वाले आक्रमण इसके परिणाम मात्र थे। यह किसका कथन है? ये कथन किसका है? एक्चुअली तराइन का द्वितीय युद्ध इतना महत्वपूर्ण था कि अगर वो विजय पृथ्वीराज चौहान की हो जाती तो आज भारत की दशा कुछ और होती, लेकिन किस्मत को जो मंजूर था वही हुआ। और चलिए हम अपने आंसर को देखते हैं। तो दोस्तों इसका सही आंसर है अट्ठारहवें का A, V A Smith. V A Smith का ये कथन है। चलिए उन्नीसवें क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। मोहम्मद गोरी को किसे, किस सेनापति पति ने बिहार विजय, बंगाल विजय एवं असम पर आक्रमण किया? चारों ऑप्शन आपके सामने हैं, आंसर भी आपके सामने है। बी इख्तियारुद्दीन मोहम्मद बिन बख्तियार खिलजी। चलिए बीसवें क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। भारत में मुस्लिम राज्य का संस्थापक मोहम्मद गोरी को माना जाता है, परंतु भारत में स्वतंत्र मुस्लिम राज्य का संस्थापक किसे माना जाता है? इसका सही आंसर है ऑप्शन ए कुतुबुद्दीन ऐबक, जिसने गुलाम वंश की स्थापना बारह सौ छह ईस्वी में की थी। चलिए इक्कीसवें क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अलाउद्दीन खिलजी के आक्रमण के समय देवगिरी का शासक कौन था? ये क्वेश्चन देखिए कई बार एग्जाम में पूछा गया है। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए रामचंद्र देव। जी हाँ, रामचंद्र देव। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। जब उसने राजस्व प्राप्त किया तो वह शरीयत के नियमों और आदेशों से पूर्णतः स्वतंत्र था। बर्नी ने यह कथन किस सुल्तान के लिए कहा है? अगर ऑप्शन सी के साथ जा रहे हैं अलाउद्दीन खिलजी तो आप लोग बिल्कुल सही हैं। चलिए तेईसवें क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। सल्तनत काल में भू राजस्व का सर्वोत्तम ग्रामीण अधिकारी था। सल्तनत काल में भू राजस्व का सर्वोत्तम ग्रामीण अधिकारी था। आंसर देखते हैं तो ये रहा आंसर ऑप्शन ए चौधरी। सल्तनत काल में भू राजस्व का सर्वोत्तम ग्रामीण अधिकारी चौधरी होता था। चलिए चौबीसवें क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तैमूर के आक्रमण के बाद हम भारत में किस वंश का राज स्थापित हुआ? तो इसका सही आंसर है बी सैयद वंश का स्थाप सैयद वंश की स्थापना हुई। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
निम्नलिखित में से किस सुल्तान के दरबार में सबसे अधिक गुलाम थे? ये क्वेश्चन कई बार रिपीट होता है और इसका सही आंसर है, अगर आप लोग ऑप्शन डी के साथ जा रहे हैं, फिरोज तुगलक। जी हाँ, बिल्कुल सही है, फिरोज तुगलक। एक लाख अस्सी हजार तक दासों की संख्या बताई जाती है इसके शासनकाल में। चलिए छब्बीसवें क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। निम्नलिखित में किस सुल्तान ने बेरोजगारों को रोजगार दिया? ये क्वेश्चन भी कई बार पुट किया जाता है, तो इसका सही आंसर है पिछले की तरह सी, फिरोज तुगलक। फिरोज तुगलक ने सुल्तान, बेरोजगारों के लिए काफ़ी काम किया था, काफ़ी रोजगार सृजित किए थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। निम्नलिखित में से किस सुल्तान ने फलों की गुणवत्ता सुधारने के लिए उपाय किया? तो जी हाँ, इसका भी आंसर पिछले की तरह बी, फिरोज तुगलक। फिरोज तुगलक ने फलों की गुणवत्ता सुधार करने के लिए काफी प्रयास किए। नालंदा विश्वविद्यालय का विनाश का कारण था। चारों ऑप्शन आपके सामने हैं और जाहिर सी बात है बख्तियार खिलजी ने नालंदा विश्वविद्यालय का विनाश किया था, तो मुसलमान ही ऑप्शन सही होगा। आंसर ए, मुसलमान। और वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो अच्छी लगी हो तो आप प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।